हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी लोग? और जैसा कि हम आपके साथ लगातार पूरे बिग बैश लीग में बने हुए हैं, आपको लाइव प्रेडिक्शंस दे रहे हैं, लाइव मैचेस में आपको सेशंस दे रहे हैं, तो हम आपको लगातार बहुत सारी मदद कर रहे हैं जिससे आप बहुत सारा प्रॉफिट अर्न कर सकें। तो आज के इस वीडियो में मैं लेकर आई हूँ प्रेडिक्शन जो कि मैच होने वाला है Perth Scorchers versus Melbourne Renegades के बीच में। तो इस वीडियो में भी हम आपको इस मैच के बारे में हर डिटेल बताने वाले हैं, साथ ही आपके साथ लाइव मैच में भी जुड़े रहेंगे। और अगर आपने अभी तक हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं किया है तो वो भी कर लीजिए। तो इस वीडियो में आगे बढ़ते हैं और हम बात करते हैं इस वीडियो में Perth Scorchers versus Melbourne Renegades के मैच के बारे में, जो 22 जनवरी को एक बज के पैंतालीस मिनट पर खेला जाएगा और हम आपके साथ लाइव पूरे मैच में जुड़े रहेंगे। तो सबसे पहले यहाँ पर बात कर लेते हैं वेदर रिपोर्ट्स की। जो मैच है वो पर्थ स्टेडियम में खेला जाएगा। ऑस्ट्रेलिया वेदर रिपोर्ट्स देख लेते हैं। वेदर रिपोर्ट्स में 39 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर रहने वाला है, 15% ह्यूमिडिटी, बारिश के चांसेस रहेंगे। और यहाँ पर पेसर्स वर्सेस स्पिनर्स की बात करें तो पेसर्स जो हैं उनको ज़्यादा फायदा होने वाला है, क्योंकि यहाँ पर इस पिच पर पेसर्स ने 69% विकेट्स लिए हैं और वहीं स्पिनर्स ने बहुत ही कम विकेट ले पाते हैं, जो कि सिर्फ 31% विकेट्स ले पाते हैं। तो इस वीडियो में मैं आपको जो जो बताने वाली हूँ उस पर एक बार नज़र डाल लेते हैं। तो इस वीडियो में मैं आपको दोनों ही टीम्स के लास्ट परफॉर्मेंस बताऊंगी, Pitch Report की हम बात करने वाले हैं, दोनों ही टीम्स में क्या अपडेट्स हैं, कौन ओपनिंग करेगा, कौन बैटिंग करेगा, कौन अपनी फॉर्म में नहीं है, कौन फुल फॉर्म में है, सब कुछ इस वीडियो में बताने वाली हूँ। प्लेइंग 11 बताएंगे, हेड टू हेड बताएंगे, बेंच प्लेयर्स बताने वाले हैं, हर एक प्लेयर के स्टैट्स बताएंगे कि किस तरह से लास्ट 5 मैचेस में हर एक प्लेयर के स्टैट्स रहे हैं, और उसी के साथ Dream 11 हम आपको बताने वाले हैं। तो बढ़ते हैं इस वीडियो में आगे और सबसे पहले बात कर लेते हैं Perth Scorchers के लास्ट 5 टीम फॉर्म की। जो लास्ट 5 मैचेस खेले हैं Perth Scorchers ने, उसमें आप देख सकते हैं कि 5 में से 4 मैचेस में जीती है और एक मैच जो है वो Perth Scorchers हार गई थी, और जो एक मैच हारी थी वो हुआ था सिडनी सिक्सर्स के साथ। और जैसा कि आप जानते हैं कि Perth Scorchers जो है और सिडनी सिक्सर्स दोनों ही क्वालिफायर राउंड में पहुंच चुकी हैं, तो कहीं ना कहीं जो Perth Scorchers है वो सिडनी सिक्सर्स के बिल्कुल टक्कर में होने वाली है। और इस मैच, इस स्टैट से भी आप समझ सकते हैं कि Perth Scorchers ने बाकी सारे मैचेस तो जीते हैं 5, लेकिन जब पर्थ सिडनी सिक्सर्स के साथ जो मैच हुआ है वो मैच हार गई थी। तो आपस में दोनों ही टीम्स की क्वालिफायर में बराबर की टक्कर दिखने वाली है। उसी के साथ यहाँ पर अगर हम Melbourne Renegades के लास्ट फाइव मैचेस की बात कर लेते हैं तो यहाँ पर फाइव में से टू मैच जो है वो Melbourne Renegades हारी है, यानी कि जो सिडनी थंडर के साथ हुआ था Melbourne Renegades ये मैच हार गई थी और यहाँ पर एडिलेड स्ट्राइकर्स के साथ लास्ट मैच जो हुआ वो भी ये मैच Melbourne Renegades हार गई थी। और अगर मैच की बात करें तो मेलबॉर्न सिक्सर्स के साथ ये मैच जीती है, होबार्ट हैरिकेन्स के साथ मैच जीती है और फिर से ये जो मैच है वो मेलबॉर्न स्टार्स के साथ मैच जीती है। ये तो हो गए दोनों ही टीम्स के टीम फॉर्म्स और अब हम बात कर लेते हैं Pitch Report की। तो मैं आपको बता दूं कि जो इस सीजन में पिच है यहाँ पर पर्थ स्टेडियम की वो स्लो है, यानी कि ज्यादा बड़ा स्कोर यहाँ पे पिच पे नहीं बन सकता है। बात कर लेते हैं यहाँ पे ओवरऑल, तो यहाँ पे ओवरऑल जो मैचेस हैं वो दस मैच हुए हैं और एक बात को हम इग्नोर नहीं कर सकते, Perth Scorchers टीम खेलेगी अपने ही होम ग्राउंड में, तो यहाँ पे एक प्लस पॉइंट है Perth Scorchers के पास ये मैच जीतने का। और ओवरऑल की अगर हम बात करें तो Perth Scorchers ने भी दस मैच खेले हैं और Melbourne Renegades ने भी दस मैच खेले हैं, जिसमें से अस्सी परसेंट मैचेस जो है वो Perth Scorchers जीती है, लेकिन Melbourne Renegades सिर्फ चालीस परसेंट मैचेस जीती है। एवरेज स्कोर यहाँ पे रहा है एक सौ उनतीस का, एक सौ तिहत्तर हाईएस्ट स्कोर रहा है, लोएस्ट स्कोर रहा है चौरानवे का। वहीं एवरेज स्कोर Melbourne Renegades की बात करें तो एवरेज स्कोर जो बनाया है वो बनाया है एक सौ तैंतालीस, हाईएस्ट स्कोर बनाया है एक सौ बयासी, लोएस्ट स्कोर बनाया है एक सौ चौदह। ये तो हो गए ओवरऑल। अगर हम ऑन वेन्यू की बात कर लेते हैं तो ऑन वेन्यू में आप देख सकते हैं कि वेन्यू पर Perth Scorchers ने ज्यादा मैचेस मैचेस खेले हैं as compare to Melbourne Renegades, यानी कि Perth Scorchers को यहाँ पे होम ग्राउंड होने के साथ साथ यहाँ पे Perth Scorchers के ज्यादा मैचेस हुए हैं, नब्बे परसेंट मैचेस में जीत दर्ज की है जो भी Perth Scorchers ने मैच खेले हैं, पच्चीस परसेंट मैचेस जीती है Melbourne Renegades. Average score एक सौ पचास यहाँ पे रहा है एक सौ पैंतालीस, हाईएस्ट स्कोर एक सौ तिहत्तर का रहा है और Melbourne Renegades का एक सौ पचासी रहा है। वहीं पर लोएस्ट स्कोर जो है वो एक सौ छत्तीस रहा है Perth Scorchers का और यहाँ पे नवासी रहा है Melbourne Renegades का। बात कर लेते हैं प्लेइंग इलेवन की, तो प्लेइंग इलेवन में आप देख सकते हैं Stephen Eskinazi, Cameron Bancroft, Aaron Hardie, Josh Inglis, Ashton Turner, Nick Hobson, Ashton Agar, Andrew Tye, David Payne, Jason Peter Hatzoglu यहाँ पर रहने वाले हैं प्लेइंग इलेवन में। Perth Scorchers की हो गई प्लेइंग इलेवन। अब बात कर लेते हैं Melbourne Renegades की, तो Martin Guptill, Jake Fraser, Sam Harper, Aaron Finch, Matthew Critchley, Jonathan Wells, Will Sutherland, Rom Roger, Tom Rogers, Kane Richardson, Corey और फवाद अहमद। इस तरह से रहने वाली है प्लेइंग इलेवन। बढ़ते हैं यहाँ पे नेक्स्ट स्टैट्स की तरफ। तो यहाँ पर आपको मैं बता दूं Perth Scorchers की अगर हम टीम की बात करें तो ये जो मैच है वो लास्ट मैच होगा जिससे जिसके बाद जो Perth Scorchers है वो क्वालिफायर राउंड में नजर आने वाली है। अब यहाँ पर बात कर लेते हैं ओपनिंग की, तो मैंने आपको बताया कि स्टीफन और कैमरॉन करेंगे ओपनिंग। एरन हार्डी काफी अच्छे नंबर थर्ड पे ये चल रहे हैं, जिन्होंने 400 से ज्यादा रन बना लिए हैं इस सीजन में। जॉश इंग्लिश की बात करें और एस्टन टर्नर की बात करें तो मिडिल ऑर्डर में काफी अच्छा परफॉर्मेंस दे रहे हैं टीम के लिए। और वहीं पर अगर हम स्कॉचर्स की बात करें तो टीम स्कॉचर्स जो है वो डेविड और लैंस मॉरिस को प्रेफर करेगी, प्रेफर किया है एज कंपेयर टू जाय। और रिचर्डसन जैसन जो है वो काफी सॉरी उनकी वजह उनकी जगह जो है टीम जो है वो डेविड और लैंस को प्रेफर करेगी। पेन ने लास्ट मैच में लास्ट थ्री मैचेस में पांच विकेट ले लिए हैं और सबसे अच्छे बॉलर साबित हुए हैं। 6.36 के इकोनॉमी रेट के साथ ये बॉलिंग कर रहे थे। नेक्स्ट अगर हम और Melbourne Renegades के टीम की बात कर लेते हैं तो यहाँ पर टीम को काफी अच्छा परफॉर्म करने की जरूरत है और यहाँ पर सबसे अच्छे जो हैं मार्टिन गुप्टिल और जेक फ्रेजर को काफी अच्छा इस मैच में परफॉर्म करना पड़ेगा। अगर हम बात करें मार्टिन गुप्टिल की तो उन्होंने 141 रन्स बनाए हैं एट गेम्स एट मैचेस में, जहां पे उनका स्ट्राइक रेट रहा 108.46। मैकगर्क की बात कर लेते हैं तो इस साल इस सीजन जो है वो कुछ भी अच्छा परफॉर्म नहीं कर पाए हैं, आउट ऑफ फॉर्म है। उन्होंने सिक्स गेम्स में सिर्फ 40 रन्स दिए हैं टीम को। वहीं सैम हार्पनर की बात कर लेते हैं तो नंबर थ्री पर हैं और यहीं पर सैम हार्पनर जो है वो नौ मैचेस में 238 रन्स बना चुके हैं, यानी कि टीम के लिए काफी अच्छे साबित हो रहे हैं। एरन फिंच की बात करें तो एरन फिंच अभी फॉर्म में नहीं है और जिसकी वजह से मैं आपको बता दूं उन्होंने सिर्फ चार गेम में 42 रन्स बनाए, जो भी एक्सेप्टेबल नहीं होता है कि आप सिर्फ चार गेम में सिर्फ टीम के लिए 42 रन्स बनाते हैं। उसके बाद यहाँ पर अगर हम will will Sutherland की बात करें जो नंबर पांच पे हैं तो सदरलैंड का स्ट्राइक रेट चल रहा है 154 और इन्होंने 173 रन्स बनाए हैं, तो काफी अच्छा यहाँ पर खेल रहे हैं। साथ ही विकेट टेकर भी ये साबित हुए हैं, सात विकेट इन्होंने लिए हैं, काफी अच्छे ऑलराउंडर हैं। केन रिचर्डसन की बात करेंगे तो ये भी Melbourne Renegades में काफी अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं, क्योंकि लास्ट दो जीत जो मैच जीते हैं Melbourne Renegades ने वो इन्हीं की वजह से जीते थे और इन्होंने चार विकेट लिए चुके हैं ये गेम्स में। ये तो हो गई दोनों ही टीम्स के प्रीव्यू और अब हम बढ़ते हैं आगे तो यहाँ पे टॉस प्रिडिक्शन की बात कर लेते हैं। पर्थ स्टेडियम में अभी तक तीस मैचेस खेले जा चुके हैं, जिसमें से जो टीम पहले बैटिंग करती है उसके 63 परसेंट चांसेस रहते हैं और वहीं जो टीम पहले बॉलिंग करती है उसके 30 परसेंट चांसेस रहते हैं। BBL की बात करें इस सीजन में तो यहाँ पर छह में से पांच बार जो है वो चेज हुआ है यहाँ पर और एवरेज फर्स्ट इनिंग स्कोर की बात कर लेते हैं तो 156 का रहा है और सेकेंड इनिंग स्कोर जो है वो 137 का रहा है। इसके बाद यहाँ पर हेड टू हेड की बात कर लेते हैं तो हेड टू हेड अगर हम लास्ट फाइव मैचेस का देखें तो हेड टू हेड में Perth Scorchers हमेशा Melbourne Renegades को बीट करती हुई आई है। आप लास्ट के फोर मैचेस देख सकते हैं जिस तरीके से Perth Scorchers ने यहाँ पे 156 का स्कोर बनाया, यहाँ पे Melbourne Renegades 155 बना पाई थी। Perth Scorchers ने यहाँ पे 152 बनाया, यहाँ पे 151 बनाया था Melbourne Renegades ने। तो कहीं ना कहीं काफी अच्छी तरीके से जीतती हुई आ रही है Perth Scorchers. Perth Scorchers ने यहाँ पे 206 का बनाया, जिसमें Melbourne Renegades 185 का बना पाई थी। चौथे मैच की बात करें तो Perth Scorchers ने यहाँ पे 185 बनाया है और यहाँ पे मेल, Melbourne Renegades सिर्फ 89 बना पाई थी। एक मैच जो है जो Perth Scorchers हार गई थी, जिसमें Perth Scorchers के 10 विकेट लग गए थे, 130 का स्कोर बना था, लेकिन यहाँ पे Melbourne Renegades 131 का स्कोर बनाया था और तीन विकेट यहाँ पर गए थे। तो अगर हम लास्ट मैच की बात करें जो ये यहीं पर तो, तो इस सीजन जो हुआ है उसमें Perth Scorchers ने बीट कर दिया था Melbourne Renegades को। अब यहाँ पर हर एक प्लेयर की बात कर लेते हैं तो सबसे पहले यहाँ पर बात कर लेते हैं स्टेफन की। स्टेफन की अगर हम बात करें तो आप इनका लास्ट परफॉर्मेंस देख सकते हैं, टीम के बैट्समैन हैं। और अगर हम स्टेफन और कैमरॉन की बात करें तो ये दोनों हमें ओपनिंग करते हुए नजर आने वाले हैं। उसके बाद एरन हार्डी जो है वो बैटिंग करेंगे वन डाउन पोजीशन में। Josh Inglis, Ashton Turner middle order batting करेंगे, ये हमें आएंगे नजर मिडिल ऑर्डर बैटिंग में। वहीं उसके बाद अगर हम एश्टन एगर और पीटर की बात कर लेते हैं, पीटर और एश्टन एगर।
ये हमारे टीम के स्पिनर हैं, तो काफी अच्छे स्पिन बॉलिंग इनकी नजर आने वाली है। एंड्रयू टाई की बात कर लेते हैं। एंड्रयू टाई और जेसन ये हमें पेसिंग अटैक में नजर आएंगे। और उसके बाद अगर हम एंड्रयू टाई की बात करें तो साथ ही ये फैंटेसी पॉइंट्स में सबसे टॉप पर रहने वाले हैं। तो ये तो हो गई टीम की बात की ओपनिंग में हमें स्टेफन और कैमरॉन नजर आने वाले हैं। Middle order Aaron sorry Aaron Hardie और जोश इंग्लिश संभालेंगे। उसी के साथ स्पिनर्स मैंने आपको बताए तो, लेकिन अगर हम लास्ट फाइव मैचेस का स्टैट्स देखें तो ओपनिंग में स्टेफन और कैमरॉन की जो पार्टनरशिप है वो आप देख सकते हैं कुछ खास नहीं कर पाए हैं। एक मैच में इन्होंने काफी अच्छी पार्टनरशिप चलाई थी जिसमें इन्होंने 55 और इन्होंने 66 का स्कोर बनाया था, लेकिन कहीं ना कहीं बाकी के मैचेस में आप देखेंगे तो कुछ खास ये कर नहीं रहे हैं टीम के लिए। नेक्स्ट अगर हम ऑलराउंडर एरन हार्डी की बात करें तो ये भी आ, नहीं कर पा रहे हैं कुछ, और विकेट्स की बात करें तो बॉलिंग में भी इनका कुछ खास परफॉर्मेंस नहीं रहा है। दो में दो मैचेस में इनको बॉलिंग परफॉर्मेंस करने को दी गई है, लेकिन उसमें भी इन्होंने एक मैच में फ्लॉप रहे और एक मैच में दो विकेट ले लिए थे। जॉस इंग्लिश और एस्टन टर्नर मिडिल ऑर्डर में नजर आएंगे और इनका आप देख सकते हैं बैटिंग परफॉर्मेंस काफी अच्छा है, यानी कि ओपनर्स से काफी उम्मीद की जा सकती है यहाँ पर Perth Scorchers की सॉरी मिडिल ऑर्डर काफी अच्छा है यहाँ पर। लेकिन एस्टन टर्नर को आप देख सकते हैं अगर ये बैटिंग परफॉर्मेंस अच्छी दे रहे हैं तो इनका बॉलिंग परफॉर्मेंस ये कुछ भी नहीं दे पा रहे हैं। निक हॉब्सन की बात करेंगे, निक हॉब्सन पिछले दो मैच में भी अच्छा किया, इन्होंने 27 और 16 रन दिए हैं टीम को। एस्टन इसमें भी देखिए आप पांच में से दो मैच में ये चले हैं। एंड्रयू टाई की बात करें, एंड्रयू टाई एक मैच में नहीं चले लेकिन बाकी के मैच में अच्छा किया है इन्होंने, तो इस मैच में भी विकेट्स जो हैं वो ले सकते हैं। डेविड की बात करें तो डेविड भी एक दो मैच में काम नहीं किया है, लेकिन बाकी के थ्री मैचेस में जो है इन्होंने टीम के लिए कंट्रीब्यूट किया है। लेकिन सबसे अच्छे जो है यहाँ पे जेसन, जैसा कि मैंने आपको बताया इस पिच पर पेसर्स को काफी ज्यादा फायदा होने वाला है और आप जेसन जो है वो पेसर हैं, पेसर बॉलर हैं और यहाँ पे आप इनका लास्ट परफॉर्मेंस भी देख सकते हैं कि हर मैच में इन्होंने एक ना एक विकेट लिया है, तो ये एक अच्छा ऑप्शन है। पीटर की बात कर लेते हैं, पीटर भी बैट्समैन है और ये कुछ खास नहीं कर रहे हैं, स्टैट्स आप देख सकते हैं। तो ये तो हो गई Perth Scorchers की बात। इसके बाद अब हम बात कर लेते हैं Melbourne Renegades की। Melbourne Renegades की बात करें तो ओपनिंग के लिए मैं आपको बता दूं, ओपनिंग में जैक फ्रेजर और मार्टिन गुप्टिल जो हैं ये ओपनिंग करते हुए नजर आने वाले हैं।
Sam Harper one down position में बैटिंग करेंगे और उसके बाद सैम हार्पनर साथ ही फैंटेसी पॉइंट्स में सबसे टॉप पर हैं, फैंटेसी पॉइंट्स में सबसे टॉप पर हैं। और उसके बाद एरन फिंच और जॉनथन जो हैं वो मिडिल ऑर्डर संभालते हुए नजर आने वाले हैं, मिडिल ऑर्डर इनके हाथ में रहेगा। और एरन फिंच साथ ही टीम के कैप्टन हैं। और यहाँ पर अगर हम बात करें सैम सैम हार्पनर की, तो उसी के साथ सैम हार्पनर विकेट कीपिंग करेंगे। और यहाँ पर अगर हम टॉम रॉगर्स की बात करते हैं तो टॉम रॉगर्स और केन रिचार्डसन पेसर अटैक संभालेंगे। साथ ही टॉम रॉगर फैंटेसी पॉइंट्स में भी सबसे टॉप पर हैं फैंटेसी पॉइंट्स में। ठीक है, तो ये तो प्लेयर्स के स्टैट्स पे आप नजर डाल लेते हैं। प्लेयर्स के स्टैट्स अगर हम देखें तो लास्ट फाइव मैचेस में मार्टिन गुप्टिल और जैक फ्रेजर ने परफॉर्मेंस दिया है, लेकिन यहाँ पर मार्टिन गुप्टिल का परफॉर्मेंस आप देख सकते हैं काफी अच्छा रहा है लास्ट फाइव मैचेस में, लेकिन जैक फ्रेजर जो है वो कुछ अच्छा नहीं कर पाए हैं, पाँच एक एक रन इन्होंने बनाए हैं। उसके बाद सैम हार्टनर की बात करें तो इनका भी परफॉर्मेंस अच्छा रहा है, एक मैच में नहीं चले हैं लेकिन बाकी के थ्री मैचेस में इन्होंने काफी अच्छा किया है, क्योंकि कभी ना कभी कहीं ना कहीं किसी मैच में एक प्लेयर जो है वो हमेशा अच्छा नहीं कर पाते हैं, लेकिन बाकी के तीन मैचेस में अच्छा किया है, तो इस मैच में ये शायद अच्छा करेंगे। उसके बाद एरन फिंच की बात करेंगे। एरन फिंच पांच मैचेस में आप देख सकते हैं ठीक परफॉर्मेंस रहा है इनका, बाईस रन तेरह रन इन्होंने बनाए हैं। मैथ्यू प्रिटले ऑलराउंडर हैं टीम के, बॉलिंग परफॉर्मेंस में कुछ नहीं कर पाए हैं, लेकिन बैटिंग परफॉर्मेंस में आप देख सकते हैं लास्ट मैच में बारह रन, फिर तेईस, फिर तैंतीस रन इन्होंने बनाए हैं। जोनाथन वेल्स की बात कर लेते हैं, एक लास्ट मैच में नहीं चले क्योंकि इसमें सिर्फ पांच रन बनाए थे, लेकिन बाकी के मैच में चौवालीस, छब्बीस, बाईस, चौबीस रन टीम को बनाकर दिए हैं। Will Sutherland भी अच्छे हैं, यहाँ पर लास्ट मैच में बयालीस बनाए थे, उससे पहले नहीं चले, यानी कि ऑल्टरनेट खेलते हैं ये, क्योंकि पिछले मैच इसके लास्ट मैच में नाइन रन्स बनाए, उससे पहले थर्टी वन, फिर उसके बाद फोर बनाए थे लास्ट मैच में, लेकिन बॉलिंग के लिए कहीं ना कहीं टीम को विकेट जरूर लेते हैं ये। टॉम रॉगर्स की ऑलराउंडर है, साथ ही आप देख सकते हैं कि बैटिंग परफॉर्मेंस भी इनका अच्छा ठीक है, लेकिन बॉलिंग परफॉर्मेंस भी अच्छा है। दो मैच में ये नहीं चले, जैसे लास्ट मैच में इन्होंने एक भी विकेट नहीं लिया, लेकिन कभी जब लेते हैं तो पांच विकेट लेते हैं, दो विकेट लेते हैं, तो कहीं ना कहीं कंट्रीब्यूट करते हैं टीम के लिए।
केन रिचर्डसन की बात कर लेते हैं। केन रिचर्डसन एक मैच में, लास्ट मैच में नहीं चले, लेकिन बाकी चार मैचेस में कहीं ना कहीं विकेट्स जो हैं वो टीम को लेते हैं। कोरे की बात करेंगे तो यहाँ पे दो विकेट उन्होंने लिए हैं, लेकिन फवाद अहमद सिर्फ दो मैचेस में चले हैं, बाकी के थ्री मैच में फ्लॉप रहे हैं। तो ये तो हो गई हर प्लेयर की हमने आपको स्टैट्स बताए हैं, जिससे आप अंदाजा लगा सकते हैं कि किस प्लेयर का कौन सा प्लेयर आउट ऑफ फॉर्म है, कौन सा प्लेयर फॉर्म में है। उसके बाद Perth Scorchers के की प्लेयर्स की बात कर लेते हैं तो यहाँ पे एरन हार्डी जो है वो काफी अच्छे रन्स बना रहे हैं, तीस बॉलों में इन्होंने 43 रन्स बनाए। जैक इंग्लिश की बात करें तो 16 बॉलों में 22 रन, एस के नाजी की बात करें तो 12 बॉलों में 17 रन इन्होंने बनाए हैं। सबसे ज्यादा जो विकेट ले सकते हैं वो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि काफी अच्छे बॉलर्स में अगर आपको बॉलर्स पिक करने हैं Perth Scorchers से तो आप इन तीनों में से कोई भी बॉलर जो है वो पिक कर सकते हैं, क्योंकि इन्होंने हर मैच लास्ट मैच में तीन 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 विकेट लिए हैं। बढ़ते हैं यहाँ पे नेक्स्ट स्टैट्स की तरफ। तो Melbourne Renegades के अगर हम स्टैट्स देखें तो सदरलैंड ने यहाँ पे तेईस बॉलों में 42 रन्स बनाए हैं, गुप्टिल ने 27 बॉल्स में 30 रन्स, एरन फिंच ने 23 बॉलों में 22 रन। बॉलर्स की बात करें तो बॉलर्स में आप देख सकते हैं कि सिर्फ यहाँ पर इन्होंने ही विकेट लिए हैं, वो भी दो विकेट यहाँ पर लिए गए हैं। तो हम आपको लगातार हर एक स्टैट आपको बता रहे हैं। इसी के साथ यहाँ पर Dream 11 पे आ जाते हैं। तो Dream 11 जो है वो हम आपको प्रॉपर रिसर्च करने के बाद बताते हैं। तो अगर आप भी आ, हमारे जैसी Dream 11 बनाना चाहते हैं, टॉपिक्स करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं। आपको विकेट कीपर में ले सकते हैं आप सैम हार्पनर हार्पर और जॉस इंग्लिश को। बैटर्स की बात करें तो आप Shaun Marsh, Jonathan Wells, Faf du Plessis को ले सकते हैं। ऑलराउंडर्स में आप Will Sutherland, Andre Russell, Aaron Hardie को ले सकते हैं। बॉलर्स में आप Lance Morris, Jhye Richardson, Mujeeb Ur Rahman, Kane Richardson को आप ले सकते हैं। तो ये तो हो गए आपकी Dream 11 और मैंने आपको इस मैच की हर एक डिटेल बताई, हर एक प्लेयर के बारे में बताया, जिसके लिए अब आपके लिए जो अगर आप टॉप फैंटेसी पिक्स चूज करते हैं तो काफी ज्यादा यूजफुल रहने वाली है। कैसा लगा आपको ये वीडियो जरूर बताइएगा हमें कमेंट करके, और ऐसे ही हमारे साथ बने रहिए।